हेलो दोस्तों, मैं हूं जुनैद और आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेलर के बारे में। अगर आप जानना चाहते हो कि एक टेलर की कितनी सैलरी होती है एज ए फ्रेशर, साथ ही साथ कितना टाइमिंग की जॉब होती है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज हम टेलर कैसे बन सकते हैं और टेलर की क्या क्या जॉब रोल है, प्रोफाइल क्या है, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले बता दूं, अगर आपको भी एक प्राइवेट बैंक के अंदर नौकरी चाहिए, आप ट्राई कर रहे हो बहुत दिन से और नहीं हो पा रहा है, तो आपको जरूरत है एक बढ़िया प्रोफेशनल रिज्यूम की, जो आप हमसे बनवा सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगा, फटाफट से जाइए, व्हाट्सएप पे चीजें पूछिए और हाँ बनवा लीजिए। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बात करते हैं टेलर की जॉब रोल के बारे में कि एक टेलर बैंक के अंदर क्या काम करता है। तो प्लीज ध्यान से सुनना और मैं ना इन सारी चीजों को ऐसे डिस्क्रिप्शन में डाल के दे दूंगा, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और उन सभी चीजों की तैयारी भी कर सकते हो। टेलर की पोस्ट पर आपको कैसे जॉब मिलेगी हम आपको लास्ट में ये भी बताएंगे, तो पूरा वीडियो जरूर देखना। सबसे पहले बात करते हैं जॉब रोल की। टेलर की जो जॉब रोल होती है दोस्तों वो ज्यादा तगड़ी नहीं है, लेकिन हाँ काम आपको भी करना पड़ेगा अगर आप टेलर की पोस्ट पर जा रहे हो, क्योंकि काम तो काम है और वो करना ही पड़ेगा। सबसे पहले कागजी कार्रवाई जितनी भी होती है बैंक के अंदर वो आप देख रहे होंगे और उसके अंदर यहाँ पे गलतियां नहीं चाहिए। मैं आपको इसी वीडियो के अंदर स्किल्स के बारे में भी बताऊंगा कि अगर आपको एक टेलर बनना है तो आपको ना ये काम करने आनी चाहिए, ठीक है, तो देख लेना। तो जितनी कागजी कार्रवाई होती है एक टेलर कर रहा होता है, चाहे वो बैंक की स्टेटमेंट निकलवाना हो, चाहे कोई फॉर्म फिलअप करवाना हो, चाहे कोई डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना हो, ये सारे काम कहीं ना कहीं टेलर के अंडर आ रहे होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको कागजों से थोड़ा लगाव है, प्यार मोहब्बत है, तो आप इस पोस्ट की तरफ जा सकते हैं। तो दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जैसे जमा पर्ची होती है, निकासी पर्ची होती है, अगर इंग्लिश में बात करें तो डिपॉजिट एंड विड्रॉल जिसे हम कह सकते हैं, वो जो चीज़ होती है, वो जो स्लिप होती है, उसको भरने के लिए भी टेलर का इस्तेमाल किया जाता है। भैया टेलर की पोस्ट पे जो बंदा होता है वो भर के दे सकता है, ठीक है। लेकिन आजकल हमारे देश के अंदर जिनके बैंक में अकाउंट है, ज़्यादातर लोग पढ़े लिखे हैं, तो वो खुद से चीज़ें कर लेते हैं, बल्कि बैंक जाते भी नहीं हैं इन चीज़ों के लिए। तो I hope आपको समझ में आ रही होगी। तीसरी चीज़ की बात करते हैं। नंबर तीन यहाँ पर यह है कि जितना भी बैंक के अंदर पैसा होता है, जो एटीएम के अंदर जा रहा होता है, जो निकलना है, जो डलना है, वो सारा काम टेलर के अंदर ही आता है, टेलर को ही करना होता है और उसकी प्रॉपर निगरानी रखनी होती है कि हमने सुबह इस एटीएम में कितना पैसा डाला था। अपने वाले बैंक की बात करें हम, चाहे वो एचडीएफसी, एक्सिस कोई भी हो, हाँ, तो वो सारा काम देख रहा होता है, कितना पैसा निकाला है, कितना पैसा डाला है हमने, उसका एक पूरा रजिस्टर होता है, उसमें सारी चीज़ें लिख के चलनी पड़ती हैं। वो काम एज अ टेलर आपको करना पड़ेगा। नंबर चार है यहाँ पर फोन कॉल्स का जवाब देना। बहुत बारी ना बैंक के अंदर कॉल्स आती हैं, कुछ पर्सनल कॉल होती है, कुछ ऐसी कॉल होती है कि हाँ इनका जवाब देना ही है, तो टेलर वहां पर भी चीजों को आंसर कर रहा होता है, ठीक है, जवाब दे रहा होता है कॉल का, कोई ना कोई सॉल्यूशन पकड़ा रहा होता है कस्टमर को, क्लाइंट को। I hope आपकी समझ चीजें आ रही होंगी, अगर आ रही हैं तो please hit the like button. Number पांच और यह है लास्ट, जो वर्किंग डेज होते हैं उसके अंदर जितना भी काम होता है, ठीक है, उसको एक फॉर्मेट में एक तरीके से लिखना होता है। तो जी हाँ, ये काम भी एक टेलर कर रहा होता है, ठीक है, संख्याओं के द्वारा लिख रहा होता है, इस बंदे ने इतना काम किया, इस बंदे का इतना काम रह गया, नेक्स्ट हफ्ते I mean Monday के दिन से हम ये काम शुरू कराएंगे, तो ये काम टेलर का होता है। फॉलोअप यहाँ पर हर चीज़ का लेना पड़ता है, तो इसलिए तो अगर आप फॉलोअप में पक्के हो, आपको शर्म नहीं आती लोगों के पास जाते हुए, तो आप ये काम कर सकते हो। पॉइंट नंबर दो है हमारे पास स्किल्स। अगर आपको इस पोस्ट पे जॉब लेनी है तो हमारे पास कौन से स्किल्स होने चाहिए एंड आपके पास कौन से स्किल्स होने चाहिए, इसके बारे में हम बात करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले बता दूं, मैं जिन स्किल्स के बारे में बात करूंगा आपको इन स्किल्स को मास्टर करना ही पड़ेगा, अन्यथा जॉब तो मिलनी मुश्किल है। नंबर एक है यहाँ पर मैथमेटिक्स स्किल्स, ठीक है। अगर आपको गणित में ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग नहीं है, ठीक है, आप वन टू का फोर, फोर टू का वन करते हो, तो फिर आप थोड़ा सा प्लीज़ आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। अंकों को अंकों में पढ़ना चाहिए, शब्दों को शब्दों में पढ़ना चाहिए, ठीक है। अगर कोई संख्या लिखी हुई है और आप बैंक में काम कर रहे हो तो वन टू थ्री नहीं करना आपको, उसको पढ़ के बताना है कि ये इतने करोड़, इतने लाख, इतने हज़ार, इतने सौ, इस तरीके से। पहली चीज़। दूसरी चीज़, संख्याओं की नॉलेज, संख्याओं का आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि किस संख्या को कैसे पढ़ते हैं, कितना लिखा जाता है, ये सारी चीज़ें नॉलेज होनी चाहिए, पहली चीज़। सेकंड है यहाँ पे ट्रांजैक्शन अंडरस्टैंडिंग। देखिए बैंकिंग फील्ड में ट्रांजैक्शन को लेकर बहुत ज़्यादा ऐसे गर्मा गर्मा रहती है कि भैया मेरा पैसा कट गया, मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, तो वो भी आपके पास आएगा। तो ट्रांजैक्शन में ना बहुत सारी चीज़ें होती है। मैंने एक वीडियो बनाया था, मैं इधर लगा दूंगा, आप चेक कर लेना। शॉर्ट फॉर्म्स है वो एक तरीके से जो बैंक ने बनाई हुई है और उसका कुछ और नाम भी है, आप देख लेना। तो शॉर्ट फॉर्म आपको पता होना चाहिए कि किस ट्रांजैक्शन को किसको क्या कहते हैं, बैंक ने अगर चार्ज काटा है तो उसको क्या बोल रहा है, ये सब आपको पता होना चाहिए। बात करते हैं स्किल्स नंबर थर्ड की, जो मैंने आपको बताया भी था, नंबर्स की नॉलेज, नंबर्स को समझना। हाँ, अच्छी नॉलेज, अच्छी परख आपको होनी चाहिए नंबर्स की, और आपको शर्म नहीं आनी चाहिए नंबर्स पढ़ते हुए, बताते हुए, ठीक है। फोर्थ स्किल्स की बात करते हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। फोर्थ है यहाँ पे communication skills, good communication skills, Hindi and English आपको दोनों को पता होना चाहिए, अच्छे से पता होना चाहिए। देखिए कम्युनिकेशन स्किल्स तो इतनी इंपॉर्टेंट है हर कुछ काम करने के लिए, सारे काम करने के लिए बैंकिंग फील्ड में एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स चाहिए। अच्छा, हमने अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे इंप्रूव करी? आप चाहते हो अगर हमारे से भी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स को बनाना, मास्टर करना, हमने कोर्स बनाया एक, उसकी कीमत ना बहुत कम है, ठीक है। और ये व्हाट्सअप नंबर है, आप यहाँ पे जाके उस कोर्स को परचेज कर सकते हो, इंस्टेंट आपको मिलेगा जैसे स्क्रीनशॉट दोगे पेमेंट। अगर हम बात करें उस बुक के अंदर क्या क्या है, तो 80 पेज की वो बुक है। एक बार अगर आपने उसको पढ़ लिया, I hope सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियरली समझ में आ जाएंगी। थोड़े दिन प्रैक्टिस करेंगे, चीज़ें सारी आसान हो जाएंगी, तो कर सकते हो आप। और हाँ भाई, इसके बगैर नहीं होगा, ये ज़रूरी है। नंबर पाँच अगर हम बात करें स्किल्स की कौन सी है, तो वो है अंडरस्टैंडिंग ऑफ फाइनेंस। देखिए आप फाइनेंस सेक्टर में जा रहे हैं, आपको अगर फाइनेंस का मतलब नहीं पता बहुत गलत बात है। अगर आपको फाइनेंस की चीज़ें नहीं पता, ये उससे भी ज़्यादा गलत बात है। आज से ही मास्टर करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आप बैंक में जा रहे हो। बैंक की चीज़ों के बारे में आपको बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। क्या लोन होता है, ठीक है, एफडी क्या है, आरडी क्या है, मैं यहाँ पे ज़्यादा एक्सपेंड नहीं कर रहा चीज़ों को, लेकिन हाँ आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये थी स्किल्स। अब बात करते हैं थर्ड सैलरी। देखिए सैलरी कंफर्म नहीं है यहाँ पे, लेकिन हाँ एक एवरेज, एक एस्टिमेट सैलरी मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। अगर आप एज ए फ्रेशर टेलर की पोस्ट पे जा रहे हो तो सैलरी आपकी स्टार्टिंग में पंद्रह हजार रुपये हो सकती है, इससे थोड़ी सी ज़्यादा भी हो सकती है, सोलह सत्रह अठारह के बीच में हो सकती है, और इससे थोड़ी सी कम भी हो सकती है, ठीक है, जरूरी नहीं है कि ज़्यादा ही हो। वो सारी चीज़ें मैटर कर रही होंगी आपके इंटरव्यू के ऊपर, क्योंकि अगर आपने एग्जामिनर को खुश कर दिया अपनी बातों से तो फिर वो कह देगा ठीक है ये बंदा कर सकता है। अगर आपने कहीं ना कहीं परेशान ही कर दिया तो वो आपको भगा भी सकता है, नौकरी दे भी सकता है, दोनों चीज़ें। तो इंटरव्यू की तैयारी करके जाना बहुत अच्छे से, पहली चीज़। बात करते हैं अगर आपको एक्सपीरियंस है, आप काम कर रहे हो बहुत दिन से इस वाले फील्ड में, बैंकिंग फील्ड में, फिनांस की कैटेगरी में, तो आपको कितनी सैलरी मिल सकती है मैं बता देता हूँ, पच्चीस से पचास हज़ार रुपये के बीच में, ठीक है, इस वाली पोस्ट की मैं बात कर रहा हूँ। और हाँ ये भी एक एस्टिमेट ही है, कंफर्म नहीं है। अगर आप बहुत काबिल तारीफ बंदे हैं या बंदी हैं तो आपकी सैलरी यहाँ पर और ज़्यादा भी हो सकती है।
बस आपका टैलेंट आपके एचआर के सामने आ जाना चाहिए, देन वो आपकी सैलरी सिलेक्ट करेंगे। तो इस बात का ध्यान रखना। चलिए दोस्तों बात करते हैं पॉइंट नंबर चार की, और ये पॉइंट है एजुकेशन। एजुकेशन में यहाँ पर कोई भी एजुकेशन चल जाएगी, चाहे आपने बीकॉम किया हो या बीएससी, एमकॉम किया हो या एमएससी, फर्क बिल्कुल नहीं पड़ रहा, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आप बीकॉम करके जा रहे हो तो कहीं ना कहीं बीकॉम के अंदर भी उस तरीके की चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, बिजनेस से रिलेटेड, ठीक है, टैक्सेस से रिलेटेड, ठीक है, तो थोड़ा सा असर पड़ता है। बीएससी में अगर हमने मेडिकल से किया तो बहुत सारी चीज़ें वो डॉक्टर वाली होंगी, लेकिन यहाँ पर आप बैंक में जाओगे तो बैंक में और डॉक्टर में काफ़ी अंतर है, तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाएगा, लेकिन दिक्कत बिल्कुल नहीं है, हो जाएगा। अच्छा, मार्क्स की बात करते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन की है, फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके आ गए हैं तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, और अगर नहीं भी आए हैं अप्लाई तो कर ही सकते हो, ठीक है। तीसरी चीज़ की बात करते हैं, आपने कोई एडिशनल डिप्लोमा किया है कंप्यूटर का या फिर किसी और चीज़ का, तो आप वो भी अपने एचआर को बताइए, सर हमने ये किया है, हमें ये भी आता है, इससे आपका एक पॉजिटिव पॉइंट क्रिएट हो जाएगा। डिप्लोमा के साथ साथ आपको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कंप्यूटर भी चलाना आना चाहिए, ठीक है, और बाकी आपको सिखा देंगे वो, लेकिन आपको आना जरूरी चाहिए। बेसिक टू एडवांस क्या क्या चीज़ें आती हैं, ईमेल कैसी है, जीमेल में क्या होता है, साथ ही साथ एक्सेल क्या है, ऑफिस में कितने बंडल आ रहे हैं, ये सारी चीज़ें, आउटलुक में हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, एक्सेल क्या है, पावर पॉइंट क्या है, ये बेसिक सी चीज़ें आपको पता होना चाहिए एडवांस लेवल तक, देन आपका सिलेक्शन होने के चांसेस यहाँ पर हैं। पॉइंट नंबर पाँच बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर सुनना। अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों बैंकिंग फील्ड में अप्लाई करने के लिए सिर्फ तीन चीजें चाहिए आज के इस वीडियो में। नंबर एक, एक बढ़िया प्रोफेशनल रिज्यूम जो आप हमसे बनवा रहे हो, पहली चीज। दूसरी, एक छोटी सी प्यारी सी क्यूटी सी ईमेल आईडी, ठीक है। नंबर तीन, एक्टिव मोबाइल नंबर। अगर आपके पास ये तीनों चीजें अवेलेबल हैं तो आप इस वीडियो कंटिन्यू करना, वरना पहले बनवा लो, बना लो, उसके बाद आना, ठीक है। हाँ, मैंने क्या किया है, एक hdfc bank के ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाया है कैसे अप्लाई करते हैं, एक्सिस बैंक के ऊपर भी बनाया हुआ है। उन दोनों वीडियो के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। अप्लाई करने का जो प्रोसेस है लाइव शूट किया हुआ है, ठीक है, तो आप उन वीडियो को देख सकते हो। मैं आई बटन में भी लगा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, लिख के दूंगा आपको, ठीक है, उन वीडियो को देख लेना, यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करना। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर सिक्स है हमारे पास टाइम। टाइमिंग की अगर हम बात करें एक टेलर की पोस्ट की कि हाँ टेलर एज ए टेलर कितना हमें काम करना पड़ेगा, कितने घंटे काम करना पड़ेगा, तो दस बजे से लेकर सुबह के शाम के सात बजे तक आपकी जॉब रहेगी, ड्यूटी रहेगी। बीच में एक घंटे का लंच भी मिलेगा, लेकिन वो मैंडेटरी नहीं है आपका, आप चाहो तो कर सकते हो, ना चाहो तो मत करो, आपके ऊपर है, ठीक है। और खाना खाना है तो करना पड़ेगा, नहीं खाना है मत करो, मेहनत करते रहो, आगे बढ़ते रहो, ठीक है। फिलहाल दोस्तों इस वाले वीडियो में इतना ही। आई होप सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर कुछ आपके माइंड में रह गया है तो कमेंट में लिखिएगा, आप ही के लिए ओपन है। दूसरी चीज, इंस्टाग्राम पे इंस्टेंट रिप्लाई मिल जाएगा, तो फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। फिलहाल thank you so much, bye.